नमस्कार छात्रों, तो पिछले वीडियो में हमने बात की थी कि आखिर जीव विज्ञान है क्या, बायोलॉजी है क्या, और हम अच्छे से समझ चुके हैं कि बायोलॉजी लाइफ की स्टडी है। बायो का मतलब लाइफ और लॉजी का मतलब टू स्टडी, स्टडी करना। तो बायोलॉजी क्या है? जीवों की स्टडी है, चाहे फिर वह पौधे हों या जंतु हों, दोनों का हम अध्ययन करते हैं बायोलॉजी में। अब हम बात करेंगे बायोलॉजी की ब्रांचेस कौन-कौन सी होती हैं और उनसे कंपटीशन एग्जाम्स में कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो जो बायोलॉजी है, जीव विज्ञान है, साइंस है, जीवों का साइंस है, उसको हमने दो भागों में बांटा। उसकी दो ब्रांचेस हैं, एक है जंतु विज्ञान और दूसरा है वनस्पति विज्ञान। जंतु विज्ञान और वनस्पति विज्ञान ये दोनों ही सजीव होते हैं, जंतु भी सजीव होते हैं और पौधे भी सजीव होते हैं, इसीलिए तो हम बायोलॉजी में पढ़ते हैं। तो दो ब्रांचेस हो गई, एक जंतु विज्ञान और एक वनस्पति विज्ञान। जंतु विज्ञान को हम अंग्रेजी भाषा में बोलते हैं जूलॉजी और जो वनस्पति विज्ञान है उसको बोलते हैं बॉटनी। अब इन टर्म्स के बारे में हम थोड़ी सी चर्चा करते हैं, जूलॉजी और बॉटनी के बारे में। जूलॉजी ये जो टर्म है ये दो वर्ड से मिलकर बना है, जून और लॉगस। लॉगस तो अब हम सभी समझ चुके हैं कि लॉगस क्या है, अध्ययन करना, स्टडी करना, पढ़ाई लिखाई करना। और जून क्या है? जून का मतलब होता है एनिमल्स। जू में कौन होते हैं? एनिमल्स। यही तो वो टर्म है जू, जिसमें होते हैं एनिमल्स, प्लांट्स नहीं होते, एनिमल्स होते हैं, जानवर होते हैं सभी तरह के। हम भी जो हमारा अध्ययन है वही भी जूलॉजी में होता है, हम खुद मैमल्स हैं, एनिमेलिया किंगडम में आते हैं। तो जूलॉजी में जून और लॉगस दो ये वर्ड हमें मिलते हैं। जून का मतलब है एनिमल और लॉगस का मतलब है स्टडी। तो अब हम जब स्पेसिफिक केवल हम जंतुओं की बात करें, उनकी जब हम अध्ययन करेंगे, उनके बारे में जब हम पढ़ेंगे लिखेंगे, तो वो क्या है? वो है जूलॉजी, एनिमल्स की स्टडी। प्लांट्स को हम इसमें इंक्लूड नहीं करते। बॉटनी ये एक ग्रीक टर्म है, बहुत सारी साइंटिफिक टर्म्स ग्रीक लैंग्वेज और लैटिन लैंग्वेज से ली गई है, हम सभी को पता है। तो ग्रीक टर्म है बॉटनी। बॉटनी जो है एक ग्रीक टर्म है बॉस्केन, उससे लिया गया है, और बॉस्केन का मतलब होता है टू फीड, टू ग्रेज, चरना। बॉटनी में हम प्लांट्स के बारे में पढ़ते हैं, पौधों के बारे में पढ़ते हैं, उनके नेचर के बारे में पढ़ते हैं, उनके हैबिटाट के बारे में पढ़ते हैं, उनकी फिजियोलॉजी के बारे में पढ़ते हैं, सब प्लांट्स के बारे में पढ़ते हैं। अब बात करते हैं, ये तो हो गई ब्रांचेस, एक बॉटनी और एक जूलॉजी। जूलॉजी में जू वर्ड है, जिससे हम समझ जाएंगे कि जानवरों की बात हो रही है, एनिमल्स की बात हो रही है। और बॉटनी ग्रीक टर्म है, बॉस्केन से लिया गया है। इसका मतलब क्या है? टू फीड या टू ग्रेज, चरना। और बॉटनी में हम स्टडी किसकी करेंगे? प्लांट्स की करेंगे, ये हमें याद रखना है। बात करते हैं जूलॉजी की, जहां से प्रश्न आते हैं। अरस्तु, सभी ने सुना है अरस्तु हिस्टोरिया एनिमेलियम। अरस्तु ने एक किताब लिखी, एक पुस्तक, और उस पुस्तक का नाम है हिस्टोरिया एनिमेलियम। हिस्ट्री जैसा कुछ है, अब चूंकि ये इंग्लिश टर्म्स नहीं थी इसीलिए ये नाम थोड़ा सा आपको अजीब लग रहा होगा, हिस्टोरिया एनिमेलियम। लेकिन हिस्ट्री और एनिमल से हम थोड़ा बहुत अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बुक में क्या है। 500 जंतुओं की रचना, उनके नेचर स्वभाव के बारे में, उनका क्लासिफिकेशन के बारे में, रिप्रोडक्शन के बारे में, कैसे वह प्रजनन करते हैं, नेक्स्ट जनरेशन आती हैं, उस सब के बारे में हमें किस बुक में मिला, हिस्टोरिया एनिमेलियम ने। बहुत पुराने समय एरिस्टोटल ने लिखी थी ये किताब, शुरुआती किताबें हैं ये बायोलॉजी की। तो एरिस्टोटल ने हिस्टोरिया एनिमेलियम लिखी और इस किताब में जंतुओं के बारे में हमें मिलने वाला है, क्योंकि एनिमल लिखा हुआ है, उनकी रचना के बारे में, स्वभाव के बारे में, वर्गीकरण और जनन के बारे में। यहीं से हमें दो पॉइंट और याद रखने हैं जो कि पूछे जाते हैं। पहला है कि फादर ऑफ जूलॉजी कौन है, तो अरस्तु। इतनी बढ़िया किताब लिखी है, फादर तो हैं ही, अरे यही तो हैं जिनकी वजह से बायोलॉजी में जूलॉजी रन कर रही है। दूसरा, father of biology भी यही है, एरिस्टोटल या अरस्तु। दोनों बातें याद रखनी है, फादर ऑफ जूलॉजी और फादर ऑफ बायोलॉजी कौन है, एरिस्टोटल है। इसके अलावा अब वनस्पति विज्ञान की बात करते हैं, बॉटनी की बात करते हैं, तो बॉटनी में Historia Plantarum, plant history, plants के बारे में, जैसे कि इसमें 500 जंतु थे, इसमें लगभग 500 पौधों के बारे में लिखा हुआ था किसने, थियोफ्रेस्टस ने। तो father of botany कौन है, father of botany है थियोफ्रेस्टस, ये हमें याद रखना है। Father of botany कौन है, थियोफ्रेस्टस, ये हमें याद रखना है। और इन्होंने जो पुस्तक लिखी, जो इनकी किताब थी, वो थी हिस्टोरिया प्लांटेरम। तो ये जनरल सा क्लासिफिकेशन है बायोलॉजी का, हमें पता होना चाहिए जूलॉजी क्या है, बॉटनी क्या है, और उनसे संबंधित जो इनके फादर्स हैं, जनक हैं, पिताजी हैं, उनके बारे में हमें जानकारी होनी ही चाहिए। अब यहाँ पर दो टर्म और आती है, मैंने स्टार डाल के लिखा हुआ है, इंपॉर्टेंट है। Pure biology, applied biology. Pure कैसा होता है, प्योर शुद्ध है, उसमें कोई मिलावट नहीं है। मिलावट से मतलब प्योर बायोलॉजी जिज्ञासा है मानव की जानने की कि समुद्र के अंदर कौन-कौन से जीव होते हैं, अरस्तु की लालटेन क्या होती है, एरिस्टोटल्स लालटेन, अरस्तु की लालटेन नहीं पता, सर्च करो, कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। तो वो जो लालटेन है, अरस्तु की लालटेन है, या और भी जीव है जो अलग-अलग तरह के पोरीफेरा में जीव आते हैं, कई प्रकार के जीव हैं जिनसे शायद हमें उतना कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई हमें पैसा नहीं मिलने वाला उस सबसे, लेकिन जिज्ञासा के लिए हम पढ़ते हैं, ज़रूरी भी है। तो वो जो बायोलॉजी है वो प्योर बायोलॉजी है। अप्लाइड, अप्लाई किया बायोलॉजी को, जैसे बीमारियों के बारे में हम पढ़ते हैं तो वो ज़रूरी है, मानव के विकास के लिए ज़रूरी है, रोग, रोगों से हम लड़ पाएंगे तभी तो काम कर पाएंगे। तो वो अप्लाइड बायोलॉजी है जिसमें हम फ़ायदा भी देखते हैं और फ़ायदे के हिसाब से भी बायोलॉजी पढ़ते हैं।
तो ये है प्योर बायोलॉजी और अप्लाइड बायोलॉजी। एक बार इस सबको मैं रिवाइज कराता हूँ। बायोलॉजी जिसमें ब्रांचेस है दो, जूलॉजी और बॉटनी। जूलॉजी जो टर्म है वो बनी है जून और लॉगस से। जून का मतलब है एनिमल्स और लॉगस का मतलब है स्टडी। तो एनिमल्स की स्टडी क्या है? जूलॉजी है। बुक का नाम है हिस्टोरिया एनिमेलियम, जो लिखी है एरिस्टोटल ने। इसमें 500 प्रकार के जंतुओं की रचना, उनका स्वभाव, उनका क्लासिफिकेशन, वर्गीकरण या रिप्रोडक्शन, जनन, नई पीढ़ी को जो जन्म देते हैं, उस सब के बारे में इन्होंने चर्चा की है इस किताब में। तो हो सके तो आप पढ़िए, टाइम हो तो। father of zoology कौन है? एरिस्टोटल है। father of biology कौन है? वह भी एरिस्टोटल ही तो है। इसके अलावा फिर हम बात करें बॉटनी की। बॉटनी जो है ये टर्म ये आई है बॉस्केन से, जिसका मतलब होता है to feed, sorry to feed to graze, और ये एक ग्रीक टर्म है, ग्रीक लैंग्वेज। हिस्टोरिया प्लांटेरम ये एक किताब है, और ये किताब किसने लिखी थी? थियोफ्रेस्टस ने। इस किताब में जैसे इसमें 500 जंतु थे तो ये इसमें 500 पौधे थे, उनके बारे में लिखा। इसीलिए हम कहते हैं कि जो father of botany है, वनस्पति विज्ञान के जनक थियोफ्रेस्टस। दो पॉइंट यहाँ पर लिखे हुए हैं। प्योर बायोलॉजी जिसमें जिज्ञासा की समापन के लिए, जिज्ञासा पूरी करने के लिए जो पढ़ाई लिखाई बायोलॉजी की है, जीव विज्ञान की है, वो प्योर बायोलॉजी। अप्लाइड बायोलॉजी जो अप्लाई कर सकें ह्यूमन वेलफेयर के लिए, वह है अप्लाइड बायोलॉजी। धन्यवाद।